हेलो, तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग 2019 का जो previous year paper था सीटेट का वो स्टार्ट करेंगे और उसे सॉल्व करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि सब बढ़िया और मस्त फर्स्ट क्लास होंगे। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? Three brands of pens A, B and C are available in packets of 10, 12, 24 respectively. अगर शॉपकीपर चाहता है कि इक्वल नंबर ऑफ पेन्स, है ना, हर ब्रांड से ले, what is the minimum number of packets of each brand he should buy? तो कितने पैकेट उसको खरीदना चाहिए? तो इस तरह के जब भी सवाल आए आपको और जब भी इस तरह के सवाल पूछे तो आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ एलसीएम लगा देने का है, ठीक है। तो अगर मैं पूछता हूँ कि यहाँ पे दिया है 10, 12 और क्या दिया आपको 10, 12 और 24 दिया है, तो मैं पूछता हूँ कि 10, 12 और 24 का एलसीएम क्या होगा, है ना, कि कौन सा ऐसा नंबर है, है ना, जो 10, 12 और 24 के टेबल में आता हो। तो आप बोलोगे सर ऐसा नंबर 60 हो सकता है या फिर 120 हो सकता है, क्योंकि 120 से ही 12 से डिवाइड होता है और 10 से भी डिवाइड होता है। अगर मैं 60 बोलता हूँ तो 60 जो होता है 10 से डिवाइड होता है, बट 12 से भी होता है, लेकिन 24 से डिवाइड नहीं होता है। इसका मतलब फिर उसका मैं डबल कर देता हूँ, है ना। 120 अगर मैं ले लेता हूँ तो इस 120 क्या होता है, तीनों से डिवाइड होता है। इसका मतलब ये है कि जो इक्वल लेना है सभी में से, है ना, ए में से, बी में से, सी में से, सभी में से कितना लेना है, 120 लेना है, ठीक है। तो मिनिमम नंबर ऑफ पैकेट कितना लेना है, 120 लेना है। तो अब बस यहाँ से आप ऑप्शन देख लो, ठीक है, ऑप्शन देख लो, यानी ये 10 को किससे मल्टीप्लाई करूंगा तो 120 आ जाएगा, तो आप बोलोगे 12 से, है ना। तो 12 कहाँ आ रहा है, ए के पास 12 कहाँ आ रहा है, तो ए के पास 12 सिर्फ इसी में आ रहा है, इसमें 10 आ रहा है, इसमें भी 10 आ रहा है, इसमें 5 आ रहा है, तो यही हमारा फाइनली आंसर होगा। देखिए कैसे हमने कुछ सेकंड में ही सवाल को हल कर दिया, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए और ऑप्शन से फिर आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Side of a square is 4 centimeter. It is cut into 4 equal squares. What is the area of each small square? ठीक है, अब एक बड़ा सा स्क्वायर है जिसका साइज क्या बोल रहा है, उसका जो साइड का साइज कितना बोल रहा है, 4 सेंटीमीटर बोल रहा है। तो मैं पूछूंगा अगर साइड कितना दिया है, 4 दिया है, तो उसका एरिया कितना होगा। तो आप बोलोगे एरिया जो होता है उसका क्या होता है, स्क्वायर होता है। तो आप बोलोगे स्क्वायर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में, नहीं तो स्क्वायर, हाँ स्क्वायर सेंटीमीटर हो गया, 16 स्क्वायर सेंटीमीटर हो गया। बट इसको कितने पार्ट में डिवाइड करना है, तो आपने बोला 4 पार्ट में डिवाइड करना है। तो मैं किससे डिवाइड करूंगा फिर, 4 हिस्से में बांटना है, यानी 4 से डिवाइड कर दूं तो 4 चौक 16, तो ये आ गया आपका फाइनली आंसर। तो भाई कहाँ है आंसर? पहला ये है आपका ऑप्शन नंबर वन। समझ में आ गया होगा, बहुत आसान सवाल है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। A number that is divisible by all the numbers from 1 to 10 both inclusive is, यानी एक ऐसा नंबर जो एक से लेकर दस तक सभी से क्या होना चाहिए, डिवाइड होना चाहिए, तो वो नंबर क्या होगा? तो देखो एक से लेकर दस तक बोला, दस से भी डिवाइड होगा, यानी यूनिट प्लेस पे जो होगा क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पे जीरो नहीं है, इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होने वाला है। फिर ये देखो यहाँ पे ये हो सकता है, ये हो सकता है, बट एक से लेकर दस तक के अंदर क्या आता है, तो आप बोलोगे एक से लेकर दस तक में तीन भी आता है, तो तीन का रूल इस्तेमाल करो। तीन का क्या है कि सबका सम क्या होना चाहिए, तीन से डिवाइड होना चाहिए, ये भी तीन से डिवाइड नहीं होता, इसका मतलब यही हो सकता है हमारा फाइनल आंसर। चेक कर लो, पाँच चार नौ, नौ तीन से डिवाइड होता है, इसका मतलब यही हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, सबको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Ayesha has only five and ten coins with her. पाँच रुपया और दस, पाँच और टेन कॉइन्स रखती है उसके पास। फिर इसके बाद बोल रहा है if the total number of coins she has is twenty five, total number of coins कितना है, ट्वेंटी फाइव है। फिर उसके बाद क्या बोला है, the amount of money with her is one sixty, उसके पास अमाउंट ऑफ मनी कितना है, एक सौ साठ रुपया है। ठीक है, आगे बोल रहा है कि the number of rupees five and ten coins with her are, तो उसके पास क्वांटिटी कितनी है, नंबर ऑफ पाँच रुपया कॉइन का और दस रुपये कॉइन की क्वांटिटी कितनी है। तो पाँच रुपये वाले को मैं क्या मान लेता हूँ, पाँच रुपये वाले को और दस रुपया, इसको मानता हूँ एक्स, इसको मान लेता हूँ वाई। ठीक है, पाँच रुपये वाले की क्वांटिटी को क्या लिया हमने, एक्स ले लिया, और दस वाले को क्या ले लिया हमने, वाई ले लिया। ठीक है, तो अब कैसे करोगे भाई, तो कितना है टोटल, तो आपने बताया भाई एक्स प्लस वाई कितना है, ट्वेंटी फाइव, तो हमने लिख दिया इनकी क्वांटिटी कितनी है टोटल ट्वेंटी फाइव। अब एक और कंडीशन दिया है, क्या दिया है कि दोनों का अमाउंट कितना है, तो आपने बताया दोनों मिलाकर एक सौ साठ रुपया होता है, तो दोनों रुपया मिला के एक सौ साठ कैसे होता है, है ना, पांच वाला और दस वाला, है ना, इसकी क्वांटिटी से पांच रुपये वाला उसकी क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो कुछ वो आ जाएगा, उसका अमाउंट आ जाएगा। फिर दस रुपये वाली की क्वांटिटी से जो उसका प्लेस वैल्यू है, उसका जो फेस वैल्यू उससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो उसका आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या आ गया आपका टोटल एक सौ साठ रुपया आ गया, है ना। इसको इस तरह से समझो, अगर मैं पाँच रुपये, मैं बोलता पाँच रुपये का मेरे पास दो नोट है तो कितना अमाउंट बनता है, तो आप बोलोगे दस रुपया बनता है। अगर मैं बोलता हूं कि मेरे पास दस रुपये के तीन नोट है, इसकी क्वांटिटी कितनी है? तीन। तो मेरे पास अमाउंट कितना है? तो आप बोलोगे दस और तीन मल्टीप्लाई कर दिया तीस। तो बस यही क्वांटिटी जो है ये दस रुपया है, ये क्वांटिटी क्या है, इसको यहाँ पे एक्स और वाई लिया गया है बस, ठीक है, समझ में आया। अच्छा, अब दोनों में कॉमन क्या है? तो आपने बोला दोनों में पाँच और दस कॉमन है, ठीक है, सॉरी कॉमन क्या, दोनों में पाँच से कटता है, ये भी पाँच से कटता है, ये भी पाँच से कटता है, पाँच से काट दो, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और फाइव थ्री जा, है ना, फाइव थ्री जा हो गया, फिर कितना बचा, फाइव टू जा हो गया टेन। तो ये कितना हो गया सॉल्व करने के बाद पाँच से डिवाइड किए तो क्या हो गया, x plus two y thirty two, ये आ गया थर्टी टू। तो एक नया इक्वेशन बन गया। कैसे बना, पाँच से डिवाइड कर दिए। अब ये लीनियर इक्वेशन बन गया, सॉल्व कर दो इसको, कैसे करना है सबको मालूम है। अब इसको कट्टुम कट्टा करना है तो माइनस कर दो, माइनस करोगे तो क्या हो गया, एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, ये दो वाई में से वाई गया तो कितना आया, माइनस वाई, पच्चीस में से बत्तीस गया तो कितना आ गया, सात। साइन बिगर नंबर का दोनों तरफ क्या है भैया, माइनस है, तो माइनस से माइनस कैंसिल कर दो, तो y इक्वल टू हमारा कितना आ गया, तो y इक्वल टू हमारा सेवन आ गया। समझ में आया? तो देखो y कितना है भाई, सेवन है, तो ये सेवन वाला यही ऑप्शन है, एटीन और सेवन, यही हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। तो y किसके लिए था, दस रुपये वालों के लिए था, है ना, तो इसकी क्वांटिटी कितनी है, सेवन क्वांटिटी है। समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। ये दिया है one seven point five multiply three, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो गया, थ्री फाइव या फिफ्टीन और सत्रह तिया इक्यावन, इक्यावन एक बावन, फिफ्टी टू पॉइंट फाइव और सात से डिवाइड कर दो, सेवन थ्री जा हो गया, यहाँ पे कितना बचा तीन, ये मल्टीप्लाई करो कितना हो गया, बारह चौबीस छत्तीस, छत्तीस सैंतीस, सैंतीस पॉइंट फाइव ये हो गया। माइनस माइनस प्लस कर दिए, कितना आ गया माइनस माइनस प्लस करने पे, तो आप बोले फोर्टी पॉइंट फाइव। अब माइनस कर दो तो कितना आ गया ट्वेल्व पॉइंट जीरो। तो ऑप्शन नंबर सेकंड ये हमारा राइट आंसर आ गया, ठीक है। बहुत आसान था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्या बोला है, one sixth of the tree in the garden are neem, neem trees. फिर उसके बाद बोल रहा है half of the trees are Ashoka trees, आधा क्या अशोका है, ठीक है। एक गार्डन की बात कर रहा है, गार्डन में क्या बोल रहा है कि भाई जो गार्डन के अंदर है कि वन सिक्स, छः में से एक पार्ट क्या है, नीम का पेड़ है। फिर बोल रहा है कि हाफ ऑफ अशोका, उसमें से आधा जो है वो क्या है, अशोका के पेड़ हैं। फिर उसके बाद बोल रहा है and remaining are यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस का ट्रीज है। फिर रिमेनिंग क्या है, यूकेलिप्टस का ट्रीज है, ठीक है। If the number of neem trees is five, और फिर बाद में बोल रहा है नीम ट्रीज का क्वांटिटी कितना है, पाँच बता दे रहा है। तो how many eucalyptus trees are in the garden, तो यूकेलिप्टस ट्रीज जो है गार्डन के अंदर कितने हैं वो अपने को फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले किसकी क्वांटिटी दिया है, नीम का। कितना है नीम का, टोटल में से नीम कितना है भाई, ये टोटल हो गया, ऊपर नीम का एन लिख देता हूं। टोटल कितना है, वन सिक्स बोला है, छः में से एक पार्ट बोला है तो टोटल हमने छः लिख दिया, नीम का ले लिया एक, ये हो गया क्लियर। फिर उसके बाद मैं बोलता हूं किसका आ गया, नीम के बाद half of the trees Ashoka, Ashoka की बात कर रहा है, तो अशोका कितना बोला, टोटल में से अशोका कितना हाफ है, ये अशोका है। फिर फाइनली क्या बता रहा है, रिमेनिंग जो है यूकेलिप्टस जो रिमेनिंग है, तो एक काम करो, अगर ये छः है तो इसको भी छः बना लो, तो छः बनाना है तो क्या करोगे, ऊपर और नीचे से तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये थ्री बाय सिक्स हो गया। अब दोनों का निचला पार्ट टोटल जो हो गया सेम हो गया, यहाँ भी छः हो गया, यहाँ भी छः हो गया, तो आप बोलोगे छः में से एक पार्ट नीम है, छः में से तीन पार्ट जो है आपका, थ्री पार्ट जो है यहाँ पर कितना पार्ट, थ्री पार्ट्स क्या है, अशोका है, ठीक है। एक पार्ट नीम और तीन पार्ट क्या है, अशोका है। तो छः में से टोटल कितना हो गए, चार पार्ट, तो बचे कितने पार्ट, तो आप बोलोगे दो, आ, बचे कितने हमारे पास, दो पार्ट बचे हुए हैं। तो वो दो पार्ट क्या हो सकते हैं, तो वो दो टोटल में से दो पार्ट बचे हुए हैं, तो वो पार्ट क्या है, यूकेलिप्टस के पार्ट है, है ना, तो यूकेलिप्टस है, तो चार में से दो क्या है, आ, छः में से दो जो है यूकेलिप्टस है। अब उसके अंदर एक बात बोला है इसने, क्या बोला है कि भाई साहब जो यूकेलिप्टस है उसकी क्वांटिटी मालूम करना है। अगर नीम का कितना दिया है, क्वांटिटी कितना दिया है, नीम बोला है अगर पाँच हो तो, तो एक का मतलब कितना समझ में आ रहा है, यहाँ पे नीम एक है और क्वेश्चन के हिसाब से पाँच, इसका मतलब एक की वैल्यू कितनी है, पाँच। इसी तरह दो की वैल्यू कितनी होगी, एक की अगर पाँच है तो दो की कितनी होगी, दस होगी। बहुत आसान था, दो की कितनी हो गई, दस हो गई। यानी कौन सा आंसर होगा, सेकंड वाला आंसर होगा। समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन, मजा आ रहा है सभी को? अगर मजा आ रहा है चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दूसरों को शेयर भी करें और हमारे telegram channel से भी जुड़े, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक ट्रेन जो है दिल्ली को छोड़ देती है उन्नीस अगस्त, उन-, थर्टी नाइन अगस्त को, है ना, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को छोड़ती है 2019 में। कितने बजे पे, ये दिया है सोलह बजकर तीस मिनट पे। कितने बज पर, सोलह बजकर तीस मिनट पर छोड़ देती है। एंड रीचेस डेस्टिनेशन थर्टी फर्स्ट अगस्त को, और अपने मंजिल पर पहुंचती है कितने तारीख को, थर्टी फर्स्ट अगस्त को। कितने बजकर, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पे। कितने बजकर, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है। ये कब पहुंचती है? यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी नाइन अगस्त बोला है और यहाँ थर्टी फर्स्ट, तो बीच में क्या आएगा? तो आप बोलोगे सर बीच में जो आने वाला तीस अगस्त भी आने वाला है, है ना। तो जब सोलह पे से स्टार्ट होती है तो जब दोबारा तीस तारीख को सोलह पे पहुंचेगी तो कितना हो जाएगा, चौबीस घंटा यहाँ पे पूरा हो जाएगा। जब यहाँ पे सोलह थर्टी पे पहुंचेगी तो चौबीस पूरा हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद सोलह के बाद दोबारा एक कंप्लीट राउंड मारेगी। सोलह का मतलब क्या होता है? सोलह का मतलब सभी को मालूम है कि सोलह का मतलब क्या होता है। सोलह का मतलब तो चार होता है ना। सोलह का मतलब क्या होता है? चार होता है। यानी दोबारा अगर दोपहर का सो-, सोलह बजने का मतलब दोपहर का चार बज रहा है, और सिर्फ चार बोलोगे तो रात का चार बोलते हैं, ठीक है। सोलह बजकर थर्टी मिनट। अब दोबारा जब रात का चार बजेगा, यानी रात का चार बजेगा तो बारह और ज्वाइन होगा तो कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये थर्टी सिक्स हो जा रहा है। फिर उसमें जब रात का चार बज रहा है तो कितना हो जा रहा है, थर्टी सिक्स। फिर चार घंटा और मिला दो तो कितना हो गया, चालीस, है ना, क्योंकि आठ बजे बोला है ना, तो चार बजे और मिला दो चार घंटा, तो चालीस, तो चालीस घंटा हमारा आंसर आ रहा है। तो भाई चालीस घंटा कौन सा, ये है, उसके बाद कुछ मिनट रहेगा, तो फाइनली हमारा चौथा आंसर है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, बहुत आसान सवाल था। अगला question, in which of the following length have been arrange in the decreasing order. तो बहुत आसान है, इसका आंसर आएगा चौथा। इसके लिए आपको याद होना चाहिए सेंटीमीटर मीटर कितने कितने होते हैं, ठीक है, तो निकाल लेना आप। अगला क्वेश्चन है, 180 centimetre long wire is form into a rectangle. कितना मीटर लंबा वायर है, 180 सेंटीमीटर। उससे क्या बनाया गया है, उससे एक रेक्टेंगल बनाया जा रहा है। फिर आगे बोल रहा है if the width of this rectangle is 30 centimetre. अब इस रेक्टेंगल का जो विथ है, ये रेक्टेंगल हो गया, ये विथ कितना बोल रहा है, 30 सेंटीमीटर है। व्हाट इज द लेंथ, तो लेंथ क्या होगा, तो ये मालूम करना अपने को, क्योंकि इसका बोला है पूरा वायर, यानी पूरा इसकी बाउंड्री की बात कर रहा है, और बाउंड्री क्या होता है, पैरामीटर होता है। पैरामीटर कितना दिया हमारे को, तो पैरामीटर भैया दे दिया अपने को 180 दे दिया है। अब पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होता है सभी को मालूम है, क्या होता है भाई, टू लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है। तो ये हो गया आपका टू लेंथ कितना है वो तो मालूम करना है, ब्रेथ कितना है भाई, ये दिया है आपको 30 सेंटीमीटर, यहाँ लिख दिया 30 हमने। अब क्या करना है, डिवाइड कर दो, ये किया हमने डिवाइड, तो कितना आ गया, 90 आ गया। अब 30 को इधर ले जाके 90 में से माइनस कर दो तो कितना आ गया, 60। तो ये कितना आ गया, ये आ गया हमारा 60। तो सही आंसर क्या होगा, सेकंड वाला 60 हमारा राइट आंसर हो गया। समझ में आया सभी को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग।
ये देखो प्यारा क्वेश्चन है, क्या बोला है कि the price list of vegetable in supermarket is give us. ये प्राइस दे दिया, टोमेटो है, पोटैटो है, कैरेट है, है ना, बिटर है, है ना, चिल्लीज है, लेमन है। चलो भाई अब जो जो है सबकी चीज़ें देख लो। अब उसकी क्वांटिटी दिया है यहाँ पे और उसका प्राइस दे दिया है। ये भाई टोमेटो जो है एक रुपये का एक केजी कितना है, चालीस रुपये का। यार अब भी चालीस रुपया दिया है, हमारे यहाँ तो एक सौ बीस रुपया चल रहा है, है ना। ऐसे ही सरकार लूटने पे तुली हुई है तमी, क्या किया जाए सरकार का। ठीक है, पोटैटो दिया है दो केजी कितना है, पच्चीस रुपये का दिया है, कम होने का नाम ही नहीं ले रही है, है? महंगाई इतनी बढ़ गई है कि क्या बोलने का। पेट्रोल का दाम भी ऊपर से बढ़ गया है, यानी घर से बाहर निकालो क्लास तक जाने का सोचना पड़ता है कि पेट्रोल इतने महंगे हैं, घर के खाने के खाने का तेल है वो भी महंगा है। ठीक है, तो अब देखो इसको कैसे करते हैं सवाल। खैर महंगाई तो चलते रहेगा, सवाल की तरफ आते हैं हम लोग। सवाल क्या दिया भाई, वन के जी चालीस रुपये का दिया है। संजय क्या करता, आधा किलो टोमेटो खरीदता है। आधा किलो टोमेटो खरीदेगा तो भैया महंगाई की वजह से वैसे भी बेचारा बोला कि आधा ही खरीद लो, एक किलो क्या खरीदेंगे, तो आधा किलो खरीदेगा तो मतलब कितना होगा, ये सिर्फ बीस रुपया यहाँ पे खर्चा किया। फिर आगे बताओ, कलर चेंज कर लेता हूँ मैं, रेड ले लेता हूँ। तो यहाँ पे संजय भाई ने अपना बीस रुपया खर्चा किया टोमेटो के ऊपर। फिर उसके बाद एक किलो पोटैटो खरीद लिया, पोटैटो भी आधा कर दिया इन्होंने, है ना। दो किलो का भाव अगर पच्चीस रुपया है तो एक किलो का कितना होगा, साढ़े बारह रुपया होगा, तो वो भी कम कर दिया। फिर कैरेट जो है दो सौ पचास ग्राम जो है वो कितना खरीदा है, पोटैटो कैरेट, ये आधा किलो खरीद लिया इन्होंने, यानी दो सौ पचास ग्राम का भाव बीस रुपया है तो आधा किलो का कितना होगा, चालीस रुपया होगा। ठीक है, फिर उसके बाद उन्होंने क्या खरीदा, चिल्ली खरीदा दो सौ पचास ग्राम। तो चिल्ली कितने का भाई, दो सौ पचास ग्राम। सौ ग्राम की अगर वैल्यू दस रुपया है तो दो सौ पचास ग्राम की वैल्यू कितनी होगी बताओ, दो सौ ग्राम की वैल्यू कितनी होगी, तो दो सौ ग्राम की वैल्यू होगी आपका यहाँ पर दो सौ पचास ग्राम का हो जाएगा पच्चीस रुपये। और चार पीस लेमन खरीदा है, एक लेमन कितना है, दस का है, चार पीस दस का है, है ना। और कितना बोला है यहाँ पर, लेमन का छः पीस बोला है, चार पीस दस रुपये का है तो छः पीस कितने का पड़ेगा भाई, छः पीस पंद्रह रुपये का पड़ेगा। कैसे पड़ेगा, अरे चार का आधा कर दो, दो पीस, दो पीस कितने का, पाँच रुपये का, है ना। चार पीस दस रुपये का, छः पीस पंद्रह रुपये का, कर दो सम सबका, ये पाँच हो गया, ये दो पाँच दो सात बारह हो गया, दो कैरी आया, तीन एक चार चार आठ दो दस एक ग्यारह, एक सौ बारह रुपया पचास पैसा जो इसका खर्चा हुआ। और लेके कितना गया था, दो सौ रुपया ये लेके गया था, तो दो सौ रुपये में से एक सौ बारह रुपया माइनस कर दो तो आपका आंसर आएगा एटी सेवन पॉइंट फाइव, ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग।
क्या बोला है कि I am two digit number, सवाल में बोला है कि मैं एक दो डिजिट नंबर हूँ, the digit in the ten place and the digit in unit place are consecutive prime number. Unit place और टेन प्लेस पे दोनों क्या है, प्राइम नंबर है, ठीक है। इसके बाद क्या बोला, the sum of digit is multiple of three and four, और दोनों डिजिट का जो सम है वो मल्टीपल होगा चार और तीन का। बहुत आसान हो गया सवाल, जैसे ये बोला देखो तीन और चार का मल्टीपल होना चाहिए, सात पाँच बारह है ना, दोनों डिजिट का सम कर दिए बारह, बारह तीन और चार का मल्टीपल है, है बिल्कुल है। इसी का मतलब, इसका मतलब ये है कि यही हमारा फाइनल आंसर हो। ये देख लो, बाकी ये तीन दो पाँच हो रहा है, ये नहीं हो सकता, पाँच दिन आठ ये नहीं हो सकता, तीन चार ये नहीं हो सकता, यानी यही आंसर हमारा राइट आंसर है, ठीक है। समझ में आया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। The parking rates of car in railway station parking are depicted as follows. दो घंटे से ज़्यादा रहेगा तो भाई दो घंटे तक रहेगा तो पचास रुपया, दो घंटे से अगर ज़्यादा रहेगा पाँच घंटे तक रहेगा तो पचहत्तर रुपया चार्ज होगा। आफ्टर फाइव आवर्स दस रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, वो भी आठ आवर्स तक। More than eight hours up to twelve hours एक सौ पचास रुपया लगेगा। More than twelve hours and up to twelve twenty four hours दो सौ पचास रुपया चार्ज होगा। Rajiv park his car at seven A M, कितने बजे पार्क कर रहा है, सुबह में सात बजे। And comes back to pick at four thirty, कितने बजे वापस आ रहा है, चार बज के तीस मिनट पे आ रहा है उसी दिन। कि कब बोल रहा है, सेम डे बोल रहा है। How much money does he have to pay, तो उसको कितने पैसे अदा करने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे। सुबह में सात बजे से शाम में चार कितने बज गए, सात से बारह जाओगे कितना हो गया, सात चार ग्यारह एक पाँच, पाँच घंटा तो ये हो गया और चार ये नौ घंटा तीस मिनट। तो टोटल कितना टाइम दिया उसने पार्किंग में, नौ घंटा तीस मिनट तक पार्किंग में कार खड़ा कर रखा था इसने, राजीव ने। तो नौ घंटा किस में आ रहा है, डी वाले ऑप्शन में आ रहा है, और डी वाले का ऑप्शन का क्या है, एक सौ पचास रुपया। इसका मतलब हमको कितना देना पड़ेगा, राजीव को कितना देना पड़ेगा, एक सौ पचास रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following statement is not correct, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। All primes number are odd number, there are infinitely many prime number, सही बात है, बहुत से प्राइम नंबर है, ये भी सही बात है। अब prime number has only two factors, prime number में दो फैक्टर होते हैं, वही तो उसकी पहचान है, इसका मतलब ये भी सही बात बोलता है। There are only four single digit prime number, ठीक है, ये भी सही है। क्या क्या है देख लो आप, दो है, तीन है, पाँच है और सात है, ठीक है। There are only four single digit prime number, कितना बोल रहे हैं, there are only four, four बोला है ना, दो तीन, तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, टोटल चार है, ठीक है, बरोबर, ये भी सही बोला है। All prime numbers are odd numbers, ये गलत बात बोला है, सब ऑड नंबर होती है, बिल्कुल सही है, मगर दो को छोड़ के, दो क्या है अपना इवन नंबर है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है।
ठीक है, तो बस यहाँ पे अपना क्वेश्चन खत्म हो गया है। सभी अगर हमारे वीडियो पर आप पहली बार आए हैं, हमारा लेक्चर पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। अगले लेक्चर में फिर से मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ। Thank you, bye bye.